बात है 7 जून 2023 की। महाराष्ट्र के ठाणे क्षेत्र में बनी एक बहुमंजिला इमारत की। गीता आकाशदीप की सातवीं मंजिल पर बना एक फ्लैट जे सेवन ज़ीरो फोर के आसपास रहने वाले पड़ोसी काफ़ी परेशान थे। असहनीय बदबू अब उनके लिए मुसीबत बन रही थी। जब बदबू बर्दाश्त से बाहर हो गई तो उन्होंने पुलिस को सूचना देने में कोई देरी नहीं की। पुलिस किसी जुर्म की आशंका में आनन फानन में उस फ्लैट में पहुँची तो पुलिस के होश उड़ गए। घर में महिला के शव के कुछ टुकड़े पड़े हुए थे। कुछ टुकड़े बाल्टियों में खून के साथ थे तो कुछ टुकड़े रसोई में कुकर में उबाल कर रखे गए थे। पुलिस वालों ने ऐसा मंजर अपने पूरे करियर में कभी नहीं देखा था। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ हुआ क्या है। चारों तरफ़ अफरा तफरी का माहौल था। सभी अपने अपने क्यास लगा रहे थे। आखिर ये हैवानियत वाला काम सीमाओं से परे था। दरिंदगी का ऐसा खेल खेलने वाला आखिर कौन था? आखिर उसका मकसद क्या था? तो चलिए आपको लेकर चलते हैं इस घटना की सच्चाई की तरफ़, जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। ये कहानी है एक लिव इन रिलेशनशिप की, जो आज के दौर में काफ़ी आम बात है। कहानी के मुख्य पात्र एक 36 साल की महिला Saraswati vaidya और उसके live in partner Manoj sane, जिसकी उम्र छप्पन वर्ष है। सरस्वती ने अपना बचपन अहमदनगर के एक अनाथालय में अपनी तीन बहनों के साथ गुजारा था और वो अपनी बहनों के साथ अनाथालय में ही पली बड़ी थी। 18 साल की होने के बाद सरस्वती अनाथालय छोड़कर अपने दूर के रिश्तेदार के पास रहने आ गई थी। सरस्वती ने एसएससी परीक्षा में असफल होने के बाद अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी। मनोज एक पढ़ा लिखा आदमी था। अनाथ होने के बावजूद भी उसने औद्योगिक परीक्षण लिया हुआ था, लेकिन ट्रेन टेक्नीशियन होते हुए भी उसे कोई अच्छी नौकरी नहीं मिली। वह पवई में एक राशन की दुकान पर काम करता था। परिवार के नाम पर उसके पास कोई नहीं था। उसके चाचा मधुकर साने और उसके कुछ चचेरे भाई ठाणे में रहते थे, पर उनका मनोज से कोई लेना देना नहीं था। घटना के पंद्रह साल पहले बोरीवली के पवई नाका में एक राशन की दुकान पर Manoj sane और Saraswati vaidya की पहली मुलाकात हुई। मनोज यहाँ पर काम करता था। बातों ही बातों में जब सरस्वती को यह पता चला कि मनोज भी अहमदनगर से ही है, तो दोनों जल्दी ही दोस्त बन गए। बाद में यह जानने के बाद कि वह दोनों ही अनाथ हैं, दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए जगह बन गई। इसी दौरान मनोज ने आर्थिक तंगी से परेशान सरस्वती को एक दुकान में सेल्स गर्ल्स की जॉब दिलवा दी, क्योंकि मनोज हर परिस्थिति में सरस्वती के साथ खड़ा रहता था। उसे मनोज का साथ अच्छा लगने लगा। हर छोटी बड़ी समस्या के लिए सरस्वती को मनोज का सहारा लेना पड़ता और मनोज भी बेझिझक उसका साथ देता था। आखिरकार सरस्वती ने अपने और मनोज के बीच 20 साल का अंतर होने के बावजूद उसके साथ जिंदगी बिताने का फैसला कर लिया और दोनों मीरा रोड के गीता नगर में एक किराए के मकान में साथ रहने लगे। ये दोनों अपने पड़ोसियों से कोई ज़्यादा वास्ता नहीं रखते और ना ही कहीं ज़्यादा आना जाना करते थे, लेकिन जिस तरह से दोनों एक दूसरे से बात किया करते थे, पड़ोसियों को यही लगता था कि ये दोनों पति पत्नी हैं। घटना के दिन यानी 7 जून को जब पुलिस फ्लैट में पहुंची और फ्लैट का दरवाज़ा खटखटाया तो मनोज ने ही गेट खोला। उसने पुलिस को देखकर वहां से भागने की कोशिश की, लेकिन वहाँ के लोगों की मदद से पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया। सरस्वती की हत्या के बारे में जानने के बाद जब पुलिस ने मनोज को हिरासत में लिया तो मनोज के चेहरे पर कोई पछतावा नहीं दिखाई दे रहा था या किसी प्रकार का डर नहीं दिख रहा था। छप्पन वर्षीय मनोज के खुद दिए गए बयान के अनुसार उसने पुलिस को बताया कि मैं Manoj sane पिछले कुछ सालों से इस फ्लैट में रह रहा था। सब कुछ ठीक चल रहा था और सरस्वती दसवीं की एसएससी परीक्षा देने की योजना बना रही थी और वो उसे मैथ्स पढ़ाया करता था। पुलिस को फ्लैट से एक बोर्ड भी मिला था, जिस पर कुछ मैथ्स के सवाल लिखे हुए थे। उसने बताया कि Saraswati vaidya उसके लिए बेटी की तरह थी और उसने सरस्वती को नहीं मारा है। सरस्वती ने कीटनाशक खाकर अपनी जान दी है। उसने बताया कि चार जून को जब वह वापस घर आया तो सरस्वती ज़मीन पर पड़ी हुई थी। उसके मुँह से झाग निकल रहा था। मैंने देखा तो उसकी सांस नहीं चल रही थी, वह मर चुकी थी। जिसके बाद पुलिस की गिरफ्त में आने से बचने के लिए उसने लाश ठिकाने लगाने का सोचा। इसलिए मनोज ने सरस्वती की बॉडी के टुकड़े टुकड़े कर दिए। सरस्वती की हत्या के बारे में जानने के बाद मुंबई में रहने वाली उसकी तीनों बहनों ने पुलिस से संपर्क किया और अपना बयान देते हुए पुलिस को बताया कि मनोज और सरस्वती पति पत्नी थे और करीब आठ साल पहले दोनों ने एक मंदिर में शादी की थी। वह दोनों बहुत शांति के साथ अपना जीवन गुजार रहे थे, लेकिन उम्र में काफ़ी ज़्यादा अंतर होने के कारण उन्होंने किसी को भी अपनी शादी के बारे में नहीं बताया। इन दोनों की उम्र में 20 साल से भी ज़्यादा का अंतर था और इतना ज़्यादा एज गैप होने के कारण सरस्वती मनोज का परिचय अपने मामा के रूप में कराती थी। बहनों के दिए गए इस बयान के बाद पुलिस ने मनोज से फिर कड़ाई से पूछताछ की। उसने शादी की बात को मानते हुए कहा कि सरस्वती बहुत ज़्यादा शक्की थी। उसे लगता था कि मनोज उसके साथ बेवफाई कर रहा है। सरस्वती के इस शक के चलते दोनों में अक्सर लड़ाई झगड़ा होता रहता था। घटना के दिन भी ऐसा ही एक झगड़ा हुआ, लेकिन उस दिन मनोज काबू से बाहर हो गया और गुस्से में घर से बाहर चला गया, जिसके चलते सरस्वती ने कीटनाशक पीकर आत्महत्या कर ली। क्योंकि जिस समय यह घटना घटी तो मनोज घर में नहीं था और जब वह घर लौट कर आया तो सरस्वती को मृत देख वह बुरी तरह से घबरा गया। उसे लगा कि सरस्वती की हत्या के मामले में उसे पकड़ लिया जाएगा, इसलिए उसने शव को छुपाने की कोशिश में वुड कटर से सरस्वती के कई टुकड़े कर दिए। हिरासत में लिए जाने के बाद कोर्ट में मनोज के वकीलों ने यह कहा कि मनोज मानसिक रूप से बीमार है और उसे इस कारण छोड़ दिया जाए ताकि वह अपना इलाज करा सके। तब कोर्ट ने पुलिस को आदेश दिए कि मनोज का साइकोमेट्रिक टेस्ट कराया जाए। हालाँकि झूठ और अपराध कभी नहीं छुपता और टेस्ट और रिपोर्ट में भी यह सच्चाई सामने आ गई। जेजे अस्पताल ने इस बात की पुष्टि की कि मनोज मानसिक रूप से स्वस्थ है, उसे कोई मानसिक बीमारी नहीं है। इसी बीच पुलिस को मनोज के फ्लैट से काफ़ी अजीबोगरीब चीज़ें भी मिली, जैसे एक हथौड़ा, एक टायर कटर, एक चैनसो, मांस के साथ एक प्रेशर कुकर और मांस के पके हुए टुकड़ों के साथ एक बाल्टी और भुने हुए मांस के टुकड़ों के साथ एक पीतल का भगोना, मांस के टुकड़ों के साथ दो स्टील के चम्मच, स्लैब पर रखे सरस्वती के बाल और बदबू से बचने के लिए स्लैब पर रखी एक खुशबूदार शीशी। इसमें से चैन सो आगे जाकर एक बहुत बड़ा सबूत बन गई। दरअसल आसपास पूछताछ करने के बाद जब पुलिस आस्था एंटरप्राइज पर पहुँची तो दुकान के मालिक ने बताया कि कुछ दिन पहले मनोज चैनसो की मरम्मत कराने के लिए वहाँ आया था और मनोज से यह पूछने पर कि वो उससे क्या काम लेता है, उसने पुलिस को कोई भी जवाब ठीक से नहीं दिया। अब पुलिस के हाथ में एक पुख्ता सबूत लग चुका था। पुलिस ने अपने तरीके से मनोज को रिमांड पर लिया और आखिरकार उसने सच उगल दिया, जिसे सुनकर सभी के होश उड़ गए। पुलिस ने खुलासा किया कि दरअसल शक्की सरस्वती नहीं, मनोज खुद था। उसे लगता था कि सरस्वती के और आदमियों के साथ नाजायज रिश्ते हैं और यही शक सरस्वती को मारने की सबसे बड़ी वजह बना। उम्र में मनोज सरस्वती से काफी बड़ा था और इसी इनसिक्योरिटी के चक्कर में मनोज ने बड़े ही शातिराना ढंग से हत्या की योजना बनाई थी। पुलिस द्वारा उसकी गूगल सर्च हिस्ट्री की जांच की गई तो पता चला कि उसने हत्या से पहले यानी 28 और 29 मई को उसने गूगल पर सर्च किया था घातक कीटनाशक के बारे में और साथ ही साथ गूगल में यह भी सर्च किया था कि किसी शव को गलाने में कितना समय लगता है, शव को टुकड़ों में कैसे काटा जा सकता है और उन्हें कैसे ठिकाने लगा सकते हैं। और गूगल के द्वारा ही दी गई जानकारी के आधार पर उसने पहले हत्या का सामान इकट्ठा किया। उसने एक हज़ार की tile cutting machine, electric chainsaw machine खरीदी, फिर छाछ और कीटनाशक का इंतज़ाम किया और शव की बदबू को रोकने के लिए वह नीलगिरी तेल की पांच शीशियां भी खरीद लाया। घटना के दिन उसका उसी मुद्दे पर काफ़ी झगड़ा हुआ और झगड़े के बाद उसने वही कीटनाशक सरस्वती को छाछ में मिलाकर दे दी। उसे तड़पता छोड़ मनोज उसकी मौत का इंतजार करते करते घर से बाहर चला गया। कुछ देर बाद जब मनोज घर वापस आया तो सरस्वती के मुंह से झाग निकल रहा था और वो दम तोड़ चुकी थी। उसने सरस्वती की सांसों को चेक किया और फिर दरिंदगी की सारी हदें पार करते हुए मनोज ने सरस्वती की बॉडी के इलेक्ट्रिक आरी से बीस टुकड़े किए और चारों तरफ बिखरे हुए खून से उसने बॉडी के टुकड़ों को बाल्टी में डाल दिया ताकि खून बाल्टियों में ही रहे। लेकिन उसकी दरिंदगी इतने पर ही शांत नहीं हुई। उसने कटे हुए टुकड़ों को इतना छोटा छोटा काटा कि उन्हें कुकर में उबाल सके और फिर उसने कुछ टुकड़ों को कुकर में उबाला भी और कुछ टुकड़ों को गैस पर रोस्ट भी किया और बाद में उन्हें कुत्तों को खिला दिया। पुलिस ने सभी दुकानदारों के बयान दर्ज किए जहां से मनोज ने सामान खरीदा था। इन सभी सबूतों के आधार पर पुलिस ने कोर्ट में अपना पक्ष रखा और कोर्ट ने 302 के तहत मनोज को मुजरिम करार करते हुए जेल भेज दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक अभी भी यह मुकदमा चल रहा है। मनोज के वकीलों ने एक और कोशिश करते हुए इस केस में एक नया मोड़ लाने की कोशिश की है। उन्होंने यह कहा कि मनोज का एचआईवी पॉजिटिव टेस्ट किया गया था सन 2008 में और उसके बाद से मनोज के सरस्वती के साथ कोई फिजिकल संबंध भी नहीं थे। पुलिस ने 1200 पन्नों की चार्जशीट और अड़सठ विटनेस का ब्यौरा कोर्ट में जमा किया और उन्हें विश्वास है कि सरस्वती को इंसाफ ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, यह घटना हमें सोचने पर मजबूर कर देती है कि जिस इंसान के साथ हम प्यार के लम्हे गुजारते हैं, जीने मरने की कस्में खाते हैं, क्या वो ऐसा हैवान भी बन सकता है? हम ऊपर वाले से प्रार्थना करते हैं कि सरस्वती की आत्मा को शांति दे और ऐसी मौत किसी को ना मिले। दोस्तों, आप इस कहानी के बारे में क्या राय रखते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।